नमस्ते बच्चों, आज हम लोग देखने वाले हैं इंग्लिश का lesson 4.6 the worth of a fabric का question और आंसर। ठीक है, तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये लेसन के अंदर जो भी कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं ना, सभी के आंसर मैं आपको देने वाली हूँ, बस आप लोग ध्यान लगा करके देखते रहिएगा। ठीक है, तो पॉइंटर्स में देखो question नंबर वन क्या है, रीड द स्टोरी साइलेंटली। इसमें बोला जा रहा है कि ये जो स्टोरी दिया गया है the worth of a fabric, इसे आपको साइलेंटली पढ़ना है। ठीक है, रीड यानी क्या होता है, पढ़ना। ठीक है, तो ये स्टोरी को आपको पढ़ना है। वैसे तो आपने पढ़ा ही होगा, बड़ी अच्छी स्टोरी थी ना। और मैं आप लोग को बता दूं बच्चों, मैंने ये ऑलरेडी सिखाया हुआ है। ठीक है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के वो वीडियो देख सकते हैं। ओके, चलिए आगे चलते हैं, question नंबर टू देखेंगे। question नंबर टू में बोला जा रहा है कि write a short note on Thiruvalluvar using the information given in the story. यानी कि ये स्टोरी में, ये जो आपकी कहानी थी उसमें जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसके आधार पर आप क्या कीजिए, जो थिरुवल्लुवर थे ना उनके बारे में मतलब शॉर्ट नोट लिखो, उनके ऊपर टिप्पणी लिखो। ठीक है, तो इसका आंसर देख लो बच्चों, हमने यहाँ पे लिखा है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या लिखा हुआ है मैं आपको बताती हूँ। देखो, Thiruvalluvar was a great Tamil sant poet who lived there many many years ago. His teachings are given in a book named Thirukkural. The book is greatly loved and respected even today. Thiruvalluvar was a textile weaver. He wove beautiful fabrics and saris and sold them in the market. He never got angry, never used bad words and never shouted at anyone. He was a soft spoken person. He opened the arrogant young man's eyes by his teaching. Okay, तो बच्चों ये आपका आंसर है, ध्यान से देख लीजिए इसको। आपने ये लेसन पढ़ा होगा, आपको समझ में आता रहेगा। मैंने यहाँ पे क्या किया, थिरुवल्लुवर के बारे में लिखा हुआ है ना, थिरुवल्लुवर कौन थे, तो वो एक तमिल संत पोएट थे। ठीक है, और फिर उसी के आगे और भी इंफॉर्मेशन दी गई है, पूरा मैंने आपको लिख करके बता दिया है। आगे चलते हैं, question नंबर थ्री है कि read aloud the speech in which Thiruvalluvar explains how the fabric was made, present the process in the form of a chart. देखो बच्चों, अभी आपको क्या करना है, जैसे वो जो थिरुवल्लुवर थे उन्होंने कैसे एक्सप्लेन किया था, आपने ये स्टोरी पढ़ी होगी तो आपको समझ में आया रहेगा। थिरुवल्लुवर ने पूरा एक्सप्लेन किया था ना कि वो जो fabric है यानी जो वो, वो जो कपड़ा है वो कैसे बनता है। ठीक है, तो कपड़ा बनाने का जो पूरा प्रोसेस है ना वो आपको चार्ट की मदद से क्या करना है, प्रेजेंट करना है सबके सामने। मतलब अपने क्लास में चार्ट पता होता है ना, चार्ट पे कैसे वो पूरा प्रोसेस आप बताइए। ठीक है, तो देखिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ है पूरा प्रोसेस। ओके, इसमें पहला क्या होता है देखोगे, the farmer grows cotton in his field. ठीक है, फिर दूसरा होता है he picks cotton from each ball. Third, give gives it for spinning. Fourth, the carder, देखो सारे प्रोसेस दिखा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको बता रही हूँ मैं। The carder cards the cotton and spin it into long uniform threads and then क्या होता है, threads are dyed carefully to give them lovely colours, है ना। फिर उनको डाई किया जाता है, वो जो धागे रहते हैं उनको। फिर the weavers weaves the threads and puts in a beautiful designs, फिर वो उनको बुनता है और उस पर डिज़ाइन बनाता है अच्छे अच्छे।
The colourful fabrics are ready, उसके बाद कलरफुल जो फैब्रिक्स है वो रेडी हो गए। They are sold in the market, ठीक है, फिर वो मार्केट में बेच दिए जाते हैं, समझे। तो ये पूरा प्रोसेस था बच्चों, मुझे सम, मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ आया रहेगा। आगे चलते हैं। फोर्थ question है यहाँ पे कि choose any one of the objects we use daily and find out how it is made, made, present the information in the form of a chart. देखो बच्चों, अभी आपको क्या करना है, जैसे आप बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स यूज़ करते हो ना अपने डेली लाइफ में, तो उसमें से कोई एक ऑब्जेक्ट आप चूज़ करिए और फिर उसका पूरा आपको मतलब इंफॉर्मेशन देना है, वो कैसे बनता है, क्या होता है, कैसे नहीं होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक टॉपिक ले लिया है पेपर का। बच्चों पेपर आपको पता है ना, जिसमें आप लिखते हो नोटबुक, ठीक है, पेपर, मेकिंग अ पेपर, ठीक है। मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है शायद से, तो इधर पेपर आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। ये पेपर के बारे में आपको बता रही हूँ। तो सबसे पहले क्या किया जाता है, trees are cut by the saws और मशीन्स, जो ट्रीज होते हैं उनको काटा जाता है मशीन के द्वारा। फिर they are clean and made into logs of wood, फिर इनको साफ किया जाता है। फिर यहाँ पे जो मतलब वुड निकाल, मतलब जो वो वुड रहते हैं, ठीक है, लॉग्स ऑफ वुड बनाए जाते हैं। फिर the logs are taken into the proper paper factory, फिर उनको वो जो लॉग्स रहते हैं उनको पेपर की फैक्ट्री में भेजा जाता है। The logs of wood are made into tiny thin pieces, फिर उनको छोटे छोटे टुकड़ों में बांटा जाता है और वो जो पल्प होता है, ठीक है, पल्प उससे बनाया जाता है। देखो यहाँ पे क्या, the pulp is made from them. फिर सिक्स वन है, it is spread and flattened, spread, sorry यहाँ पे प्रेस्ड है, आई एम सो सॉरी, मैंने गलती से स्प्रेड बोल दिया, ठीक है। तो it is pressed and flattened in the heavy machines, they then it is dried with appropriate heat. और फिर आठवां यहाँ पे क्या है पॉइंट देखिएगा, different types of paper sheets for writing and printing etcetera are made and send to the market. Okay, तो ये था बच्चों पूरा के पूरा प्रोसेस। आई होप कि आप लोग को समझ आया रहेगा, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, यहाँ पे फिफ्थ question है, retell the story in your mother tongue. देखो बच्चों, ये जो स्टोरी है, ये जो थिरुवल्लुवर की स्टोरी है, इसे आपको अपनी मदर टंग में क्या करना है, मतलब बताना है। जैसे कि अगर आप मराठी हो तो मराठी में बता सकते हो, अगर आप हिंदी हैं तो हिंदी में बता सकते हैं, कैसे भी करके आप बता सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सिक्स question है, collect with the help of your teacher stories about the lives and message of sant that lived in Maharashtra. देखो बच्चों, आपको क्या करना है, अपने टीचर की मदद से जो भी महाराष्ट्र के uh, जो भी संत थे, ठीक है, उनके मैसेज, मतलब उनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए, उनके मैसेज को आप बताइए, ठीक है। समझ में आया, उनके लाइफ के बारे में, उनके वो हमें क्या सिखाते थे। तो देखिए हमने कुछ संतों के बारे में लिखा हुआ है, जैसे कि संत ध्यानेश्वर, संत तुकाराम, संत एकनाथ, संत नामदेव, ठीक है। तो चलो मैं आपको एक एक करके सभी के बारे में बताती हूँ। सबसे पहला है यहाँ पे संत ध्यानेश्वर, ठीक है। तो Sant Dnyaneshwar who was popularly called, क्या बोला जाता था इनको, Dnyandev, belong to the thirteen century. He was a philosopher, poet and yogi belonging to Nath tradition. He advise people to give equal treatment.
to all, help those in trouble and their misery. ठीक है, फिर दूसरे संत हैं हमारे संत तुकाराम, तो इनके बारे में भी जान लीजिए। Sant Tukaram was a seventeenth century poet. Sant Tukaram is known for his Abhang, devotional poetry and community oriented worship with spiritual songs and kirtans. He preached to the people about the virtues of pity, forgiveness and peace of mind. He also gave the message of equality. ठीक है, तो ये संत तुकाराम जी के बारे में था। फिर संत एकनाथ जी के बारे में आप जान लीजिए। संत एकनाथ, एकनाथ, एक Sant Eknath teachings may be summarized as a priority of thoughts, speech and practices. He advised the people not to accept distinction on the night and high and low. Okay. फिर यहाँ पे फोर्थ वन है कि Sant Namdev. Sant Namdev was an Indian poet and sant from Hingoli, Maharashtra. He lived as a devotee of Lord Vitthal of a Pandharpur and gave a message of unity for all. Okay, तो ये था बच्चों संतों के बारे में। मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ आया रहेगा, तो इसको भी आप लोग देख सकते हो। और फिर हम लोग चलते हैं फिर आगे। तो आगे कुछ है नहीं, आगे अभी कुछ भी नहीं है, बस इतना ही था। ठीक है, इसमें बस इतने ही क्वेश्चंस दिए गए थे, तो सभी के आंसर मैंने आप लोग को दे दिए हैं। और मैं ऐसा उम्मीद करती हूँ कि आपको ये लेसन और इसके question answer सब कुछ समझ में आए ही रहेंगे। ठीक है बच्चों, और साथ ही साथ देखो आपको ये भी बता दूँ कि आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल में आपको ये सारे पीडीएफ्स, अ, मिल जाएंगे। ठीक है, और एक और बात बोल दूँ, देखो, अ, मैंने ना आपके जितने भी लेसन्स हैं, इंग्लिश हो, हिंदी हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, सबके question answer के वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं, तो आप लोग, अ, प्लेलिस्ट में जा कर के वो सारे वीडियोस को देख सकते हो। ठीक है बच्चों, तो बस आप लोग हमेशा खुश रहिए और मिलते हैं अभी हम लोग अगले वीडियो में। धन्यवाद।